दोस्तों, जब हम गार्डनिंग करते हैं, चाहे हमारे पास कितना भी कई सालों का एक्सपीरियंस क्यों ना हो, लेकिन जाने अनजाने में हम ऐसी कई गलतियां कर जाते हैं जिसकी वजह से हमारे plants को उसका नुकसान झेलना पड़ता है। कुछ ऐसा ही मेरे साथ हुआ है और मैं इस वीडियो के द्वारा आपको ये इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि कभी भी अगर आपके साथ ऐसा कुछ हो, चाहे आपके पास पॉटिंग प्लांट हो या ग्राउंड में लगा हुआ कोई प्लांट हो, अगर वो डाई कंडीशन में जा रहा है तो उसको रिकवर हम लोग कैसे कर सकते हैं। रिकवर करने का जो प्रोसीजर है वो मैं आपको बता रहा हूँ। ये मेरा एक पर्सनल एक्सपीरियंस है और इसके रिकवरी के जो रेट्स हैं ये वेरी करते हैं, डिपेंड करता है प्लांट टू प्लांट और सीजन टू सीजन। लेकिन अगर आप ऐसा प्रयास करेंगे तो प्लांट वापस रिकवर कर जाता है। वीडियो को लंबा ना करते हुए पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि मेरा इस वक्त प्लांट की कंडीशन कैसी है। मैं सभी plants को फर्टिलाइज़र दे रहा था तो बाय मिस्टेक मेरे से फर्टिलाइज़र ज़्यादा क्वांटिटी में इसके रूट के ऊपर गिर गया और जिसका ये रिजल्ट है कि पूरे का पूरा क्रीपर रोज़ मेरा ख़राब हो गया। इसको रिकवर करने के लिए मैं आपको जो तरीका बता रहा हूँ वो बहुत ही आसान तरीका है और सक्सेस रेट काफ़ी ज़्यादा है। आप ट्राई ज़रूर कीजिए। सबसे पहले आप एक चीज़ का ध्यान रखें कि आपने कोई भी स्टेम को रिमूव नहीं करना। आपको जैसे लगे कि ये बहुत ज़्यादा ड्राई हो गया है, लीव्स ड्राई हो चुके हैं, या आपको ऐसा लग रहा है कि स्टेम्स काली पड़नी शुरू हो चुकी हैं, ब्राउन पड़नी शुरू हो चुकी हैं, तो आपको रिमूव नहीं करनी है। मैंने पहले आपको ये बता चुका हूँ कि सिचुएशन पे डिपेंड करता है कि प्लांट टू प्लांट और वेदर के अकॉर्डिंग आप प्लांट को कैसे रिकवर कर सकते हैं। मैं आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ तो उससे आप आइडिया लगा सकते हैं। सबसे पहले आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि कोई भी स्टेम को आपने रिमूव नहीं करना। आप ये सोचें कि ये स्टेम सारी ख़राब हो गई हैं और आप इसको रिमूव कर दें। जैसे कि हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि डेड जो स्टेम है उसे रिमूव करना ज़रूरी होता है, पर वो उस केस में होता है जब प्लांट हेल्दी कंडीशन में हो। ऑलरेडी जब प्लांट स्ट्रेस मोड में है तो आप उसके कहीं से भी डेड स्टेम को रिमूव ना करें। किसी भी इन तीन कारणों से अगर आपका प्लांट डाई कंडीशन में जा रहा है तो आप उसको रिकवर कर सकते हैं। नंबर वन, अगर वो ओवर फर्टिलाइज़र किया है आपने। नंबर दो, अगर वो सनबर्न हुआ है। नंबर तीन, अगर उसको अगर वो स्ट्रेस मोड में है, विंटर स्ट्रेस मोड में है या समर स्ट्रेस मोड में है। तो इन तीनों कारणों से हम अपने प्लांट को रिकवर कर सकते हैं। ये तीन प्रकार के फर्टिलाइज़र है जिनको हमें यूज़ करना है और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है ये। आ, सबसे पहले जिंक मार्केट में बहुत ही इजीली आपको कोई भी गार्डनिंग शॉप में मिल जाएगा। बारह परसेंट आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे ज़्यादा स्ट्रेंथ का भी आता है, बट मैं बारह स्ट्रेंथ का इस्तेमाल करता हूँ, बारह परसेंट का इस्तेमाल करता हूँ।
और ये सीवीड एक्सट्रैक्ट ग्रैनुल्स में है, आप ग्रैनुल्स भी यूज़ कर सकते हैं, आप लिक्विड फॉर्म भी यूज़ कर सकते हैं। ग्रैनुल्स का मेरे पास इस्तेमाल ज़्यादा होता है क्योंकि मैं पॉटिंग मीडिया इसके साथ ही मिक्स करके बनाता हूँ, इसीलिए मैं ग्रैनुल्स इस्तेमाल करता हूँ। और तीसरी चीज़ है एप्सम सॉल्ट, मैग्नीशियम सल्फेट, जो ग्रैनुल्स में आपको देखने को मिला, क्रिस्टल ग्रैनुल्स है ये, और ये भी इजीली मिल जाता है। ऑनलाइन भी इसके लिए आपको अवेलेबिलिटी देखने को मिलेगी, अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट सब जगह। बात करूँ इनके बेनिफिट की तो जिंक का जो सबसे मेजर बेनिफिट ये है, क्लोरोफिल के निर्माण में काफ़ी सहायक होता है और ये पौधों की पत्तियों को काफ़ी हेल्दी बनाए रखने में जिंक का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। और नाइट्रोजन को ये डाइजेशन करने में बहुत हेल्पफुल रहता है प्लांट के लिए, क्योंकि ये एज एन इम्यूनोमोडुलेटर होता है प्लांट के लिए, इम्यूनिटी एनहेंसर होता है। तो जिंक का इस्तेमाल बहुत ही एसेंशियल है as a micro nutrient plant के लिए। अब मैं बात करूँ सीवीड एक्सट्रैक्ट ग्रेनुल्स की, ये एक नेचुरल जैविक खाद है। ये गमले के पौधे हों, फसल हो, फूल के पौधे हों या कोई भी फल आदि के पौधे हों, उनके लिए बहुत ही लाभदायी है। इसकी कितनी भी तारीफ़ करो उतना ही कम है। और ये मिट्टी को उपजाऊ बनाने में काफ़ी ज़्यादा सहायक है और कई तरह के माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं जो इस सीवीड एक्सट्रैक्ट के थ्रू पूरे होते हैं प्लांट के लिए। सल्फेट की अगर हम बात करें एप्सम सॉल्ट की, तो प्लांट के लिए बहुत ही एसेंशियल है। जैसे कि मेरा ऑलरेडी प्लांट स्ट्रेस मोड में है तो उसको रिकवर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। ये प्लांट को स्ट्रेस से बाहर लाने में, किसी भी कंडीशन में बाहर लाता है उसको स्ट्रेस से, और काफ़ी हेल्प करता है प्लांट को। जैसे कि ये सल्फ़र की भी कमी पूरा करता है, मैग्नीशियम की भी पूरी कर देगा कमी, और ये अच्छे खाद के रूप में काम करेगा। और ये पूरे संपूर्ण पौधे के स्वास्थ्य के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है और पेस्टिसाइड्स के तौर पे भी ये बहुत अच्छी तरह काम करता है। ये बेसिकली इसके आ, बहुत सारे गुण हैं, तो अगर मैं इसके बेनिफिट्स की बात करूं तो काफ़ी लंबी वीडियो बन जाएगी। तो ओवरऑल ये काफ़ी अच्छा माइक्रो न्यूट्रिएंट है, तो आपको अपने सभी पौधों पे इसका इस्तेमाल करना चाहिए।
अब जो भी पौधे के ऊपर इसका इफ़ेक्ट आया है उसकी जड़ों के पास सीवीड एक्सट्रैक्ट ग्रैनुल्स का करीबन दो चम्मच हमें इस्तेमाल करना है और इस तरह से आपने डाल देना। ये ग्राउंड है, ये ग्राउंड में लगा हुआ पौधा है, तो इसलिए मैंने दो से ज़्यादा मैं चम्मच इस्तेमाल कर रहा हूँ। अगर आपका गमले में अगर ये दिक्कत आई है तो आप दो चम्मच सफिशेंट है। सीवीड एक्सट्रैक्ट के बाद एप्सम सॉल्ट आप इस्तेमाल करें एक चम्मच। जैसे मैंने पहले बताया ये ग्राउंड है तो इसीलिए मैं दो चम्मच का इस्तेमाल करूँगा।
ज़्यादा नहीं इसको गुड़ाई करनी क्योंकि जड़ें डिस्टर्ब होंगी, इसलिए हल्की हल्की इसको गुड़ाई करनी है। जिंक को हम फोलियर स्प्रे के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी पहले रूट सिस्टम को थोड़ा मजबूत बनाने के लिए, इसके अंदर स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए, इसके अंदर ताकत देने के लिए मैं पहले जिंक का इस्तेमाल रूट पे करूँगा। फोलियर स्प्रे के लिए जिंक का आप ध्यान रखें वन एम एल पर लीटर के अकॉर्डिंग आप इस्तेमाल करें, इससे ज़्यादा डोज का इस्तेमाल ना करें। तो जैसे मेरे पास ये डेढ़ सौ एम एल का गिलास है, उसमें मैं करीबन आधा ग्राम मैंने इस्तेमाल किया है जिंक, और इसको मैं वापस ग्राउंड में डाल दूंगा। मेरा रिकवर होता है तो मैं आपको इसकी वीडियो दिखाऊंगा, और अगर नहीं होता तब भी मैं आपको इसकी वीडियो दिखाऊंगा। वंस अगेन मैं आपको रिज़ल्ट दिखाने जा रहा हूँ। ये एक महीना हो गया मुझे इसको फर्टिलाइज़ और इसको रिकवर करते हुए। आप देख सकते हो ये वही प्लांट है जिसको मैंने जिंक, सीवेड एक्सट्रैक्ट और एप्सम सॉल्ट दिया और इसने यहाँ से एक नई शूट निकाली। आप देख सकते हो कि यहाँ तक का एरिया पूरा डैमेज है, मैंने लेकिन कुछ भी रिमूव नहीं किया। ये देखो ये पूरी स्टेम डैमेज है, हाफ डैमेज हो चुकी है, लेकिन मैंने इसको काटा नहीं, जस्ट वेट किया मैंने इसको। यहाँ पे भी एक छोटी सी शूट आई थी लेकिन डैमेज हो गई थी, ये देखो यहाँ पे भी आई थी, लेकिन ये ग्रो कर रही है। I hope कि ये ग्रो कर जाएगी, मुझे ऐसा उम्मीद है। सो I think uh, मेरी इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में मेरे को ज़रूर बताएं। तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने नहीं किया अभी तक, और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you.